आज की रेसिपी है सोया बड़ी के मोमो। हमने पिछली और भी वीडियोस में आपको दूसरी तरह के मोमो बनाने बताए हैं, तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप देख लीजिएगा। आज हम आपको सोया बड़ी के मोमो कैसे बनते हैं वो हम आपको सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी मोमो हम बनाना बताएंगे। तो यहाँ पर हमने लगभग सभी तैयारियाँ जो है वो हमने कर ली हैं। तो यहाँ हमने क्या-क्या तैयारी की है वो हम आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है थोड़ा अदरक, इसको हमने महीन कट कर लिया है। लहसुन है, इसको महीन कट कर लिया है। धनिया पत्ती है, इसको भी कट कर लिया है। और यहाँ पर हमने ली है सोया बड़ी। तो ये सोया बड़ी चूरा वाली हैं, वो हमने ली हैं। इनको हमने पहले 10-12 मिनट के आसपास हमने इनको पानी में भिगो के रखा था, रूम टेम्परेचर वाले पानी से। इसके बाद इसको हमने 15 मिनट के आसपास हमने इसको अच्छे से उबाल लिया। उबालने के बाद हमने इसका पानी हटा दिया। हटाने के बाद इसको 3 से 4 बार हमने इसको अच्छे से धो लिया, जब तक इसका फेना हट नहीं गया है। और फिर इसका हमने अच्छे से पानी निचोड़ दिया। तो ये देखिए इस तरह से कितनी बढ़िया से जो है हमारे सोया बड़ियाँ वो तैयार हो गई हैं। आप इसकी जगह जो बड़ी वाली आती है ना सोया बड़ी, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको भी यही मेथड रखिएगा। और इसके बाद क्या है ना, उसको आप मिक्सी में पीस लीजिएगा तो वो महीन महीन हो जाती है। तो एक वो भी तरीका है। हमने यहाँ पर चूरा वाली बड़ी का इस्तेमाल किया है। तो इस तरह से ये बड़ी जो है वो हमारी रेडी है। और यहाँ पर हमने आटा लिया है, यहाँ हमने मैदा का इस्तेमाल किया है। आप गेहूं का आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो आधा मैदा आधा गेहूं का आटा यूज करके भी आप अच्छा सा आटा तैयार कर सकते हैं। हमने मैदा का इस्तेमाल किया है। इसमें हमने थोड़ा सा तेल डाला है, 1 चम्मच, और थोड़ा सा ही हमने नमक डाला है। और हमने इसका आटा इस तरह से रेडी कर लिया है। और यहाँ पर हम कुछ मसाले लेंगे, तो थोड़ी हल्दी है, धनिया है, गरम मसाला, नमक स्वाद के हिसाब से, मिर्च है, काला मिर्च पाउडर है और ये सोया सॉस है। इतना हमने सोया सॉस ले रखा है। तो इतने हमारे मसाले हैं। हमने पिछली वीडियो में आपको जो है मोमो स्टैंड में मोमो कैसे बनाते हैं वो हम बताए थे। आज हम आपको दूसरे बर्तन में बनाना बताएंगे, जो ये है इस तरह का।
तो इस तरह के बर्तन लगभग सभी घर में हमको मिल जाते हैं। तो यहाँ हमने एक भगोना लिया है इस तरह से, और हमने एक ये बर्तन लिया है। तो इसको इस तरह से करना है कि अच्छे से इसमें सेट हो जाए, ये अच्छे से सेट हो जाए। और पानी इसमें इतना डालिएगा कि इसके तले में जो है ना पानी लगने ना पाए, है ना। तो इतना पानी इसमें डाल के इस तरह से बढ़िया सा सेट करने वाला हम बर्तन ले लेंगे। और इसमें हमने थोड़ा तेल लगा दिया है इसलिए कि ये फिर मोमो ना इसमें चिपकते नहीं हैं। तो ये ले लिया है। और यहाँ पर हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया है। तो ये हमारी पूरी मोमो की इतनी तैयारी हो गई है। अब आगे की तैयारी करते हैं। अब हम क्या करेंगे कि कढ़ाई को हम गैस में रख दिया है तेल गर्म होने के लिए, और तेल है वो गर्म हो गया है। तो अब अदरक है, सबसे पहले हम इसमें अदरक डाल देते हैं। अब इसमें लहसुन डाल देंगे और इसको थोड़ा सा हम इसको पका लेते हैं। हल्का सा ये हमारा जो अदरक और लहसुन है ये पक गए हैं। बहुत ज़्यादा नहीं पकाइएगा, एकदम हल्का सा इस तरह से पका लीजिए। अब गैस को हम एकदम स्लो कर देंगे और ये सोया बड़ी है ये हम इसमें डाल देंगे। एक मिनट तक इसको इसी तरह से हम धीमी आंच में इसको ऐसे भून लेंगे। अभी कोई भी सामान इसमें ऐड नहीं करेंगे एक मिनट तक। अभी इसी तरह से हम इसको भूनते रहेंगे। एक मिनट हमने इसको अच्छे से धीमी आंच में भून लिया है। अब यहाँ पर हम मसाले सब डाल देंगे। धनिया पत्ती भी अब इसमें डाल देंगे और इसको एक से डेढ़ मिनट तक हम इसको इसी तरह से धीमी आंच में इसको हम और भून लेंगे। अब इसको हमने थोड़ी देर भून लिया है। अब गैस को हम बंद कर लेंगे और एक इसको प्लेट में निकाल कर हम इसको ठंडा कर लेते हैं। भरावन अब देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है, तो अब इनको भरने की तैयारी करते हैं। इस तरह से हम आटे के छोटे-छोटे से पेड़े रेडी करते हैं पहले, फिर इसमें हम सूखा आटा लगाकर इसको इस तरह से हम कर लेंगे और इसको फिर बेल लेते हैं।
इस तरह से हम इनको पहले सभी को रोटियां इतनी छोटी छोटी सी हम बना लेंगे। बेलने के बाद अब हम इसको भरते हैं। इसमें इतना हम भरावन डालेंगे। भरावन की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जितना है उतना कर लीजिएगा। इसको हम सेंटर से ऐसे दबा देंगे और ये जो है इक्वल होना चाहिए, ऊपर की ये वाली परत ये और ये एक साथ एक बराबर होनी चाहिए, तो जिससे क्या है ना ये अच्छी सी डिजाइन जो है वो बनकर तैयार होती है। इसको इस तरह से हम दबा लेंगे, हल्का सा यहाँ पे पुश करेंगे सेंटर में और इसको यहाँ से दबा लेंगे। हल्का सा यहाँ पर हम पानी लगाएंगे और पानी लगाकर इसको हम इस तरह से हम दिखा रहे हैं आपको, यहाँ पर हमने थोड़ा सा पानी लगा लिया। पानी लगाने के बाद क्या करेंगे, इसको यहाँ पर ऐसे करके हमने दबा दिया इस तरह से, तो ये अच्छा सा इसमें सेट हो जाता है और ये एक अच्छी सी डिज़ाइन जो है मोमो की वो रेडी हो जाती है। तो आप इस तरह से भी मोमो बना सकते हैं या तो आपको जो डिज़ाइन पसंद हो उस हिसाब से बना सकते हैं। आज हम आपको ये डिज़ाइन के मोमो हम बनाना बता रहे हैं। जब तक हम मोमो भर रहे हैं तब तक हमने क्या किया है, पानी को गैस पे चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो पानी अच्छा सा गर्म हो रहा है। सभी मोमो हम इसी तरह से अपने बना लेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे पानी लगाएंगे और इसको ऐसे दबा पुश करके यहाँ पर ऐसे करके इसको ऐसे दबा देंगे, तो जिससे क्या है ना ये अच्छा सा हमारा इसमें चिपक जाता है। ये देख पानी उबलने लगा है और ये जो मोमो है ये भी देखिए हमने इस तरह से इनको रेडी कर लिया है। अब इनको हम पकने के लिए रख देंगे इस तरह से और एक कोई भी प्लेट आपके पास जो भी हो उसको इस तरह से आप ढक देंगे और इसको हम आठ मिनट या सात मिनट के आसपास आप इसको अच्छे से इसको पका लीजिएगा। पहले आप इसको दो मिनट के आसपास तेज आंच में पका लेंगे, इसके बाद फिर धीमी आंच पर हम बढ़िया से इनको पका लेंगे। मोमो देखिए बनकर रेडी हो गए हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। गर्मा गर्म मोमो बनकर रेडी हो गए हैं। बनाने में बिल्कुल भी झंझट नहीं थी, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा। तो मिलते हैं एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और इजी रेसिपी के साथ।